हाई फ्रेंस आज मैं खीर बनाने का ऐसा एक नया और यूनिक तरीकल लेके आई हूँ कि जब भी महमान घर पे आ जाएं तो आप बहुत ही ज़दी से यह खीर बना कर तयार कर सकते हो इसको बनाना इतना आसान है कि बहुत ही जटबट से यह बन कर तयार हो जाती है और इसके लिए ना ही चावल बिगूने की जरूरत है और ना ही खीर वारे चावल की जरूरत है जो भी चावल हो उससे आप इस खीर को बना का तयार कर सकते हो तो फ्रेंस वीडियो शुरू करने से पहले आप से निवेतन है कि अगर आप चैनल पिनना याई हो तो चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक, सेयर, कमेंट जरूर करना और रैस भी देखने के लिए वीडियो को फूल बच के जिए तो चलिए सुरू करते हैं तो इस खीर को बनाने के लिए यहां पर सबसे पहले हम दूद ले लेंगे तो दूद आप ठंडा या गरम कोई सावी ले सकते हो तो यहां पर मैंने गरम दूद लिया है और यह मलाई वाला दूद है इसको मैंने पहले से ही गरम कर दिया था जिससे कि इसके उपर मलाई भी पड़ गई और इसमें मैंने पानी बिलकुल भी नहीं डाला है यहां पर हमें बिलकुल पियो दूद लेना है और इसमें पानी बिलकुल भी नहीं डालना है बिना पाने का ही दूरी यहाँ पर हमें लेना है इससे जो खीर है बहुत ही ज़्यादा रवड़ीदार बनकर तैयार होगी इसको गरम कर लेते हैं और ड़क कर रख देते हैं और यहाँ पर मैंने जो है एक कटूरी बची हुए चावल लिए है तो यहाँ पर मैंने चावल बनाए थे जो की थोड़े से बच गए थे तो आज उसी से हम यह खीर बना कर तैयार करेंगे और बहुती बड़ी आसी खीर बन कर तैयार होगी और अगर आपके पास यह चावल नहीं है तो आप अलग से भी यह चावल बॉयल कर सकते हो तो यह देखें यहाँ पर हमारा दूद भी अच्छी तरह से बॉयल हो गया है और इसमें हम अब बचे हुए चावलों को डाल देंगे तो यहाँ पर मैं जो चावल रखेते उनी को इसमें डाल देती हूँ सारे चावलों को डालने के बाद अच्छी तरह से इसको जो है इसमें मिला देंगे और इसको इसी तरह से चलाते हुए पकाएंगे इन चावलों से जो है खीर बहुत ही जल्दी से बनकर तैयार हो जाएगी इसके लिए ज्यादा टाइम भी हमें नहीं लगेगा और आप इसको बीच बीच में रोक भी सकते हो बस नीचे से ये खीर जलने ना पाए और बस धक कर हम इसको पकने देंगे और थोड़ी धोड़ी दीर बाद हम इसको चेक करते रहेंगे जिससे की हमारे खीर नीचे से जलने ना पाए और इसमें हम एक सीक्रेट चीज डालेंगे जिससे कि बहुत ही जल्दी से ये खीर बनकर तैयार हो जाएगी तो इसको चलाते हुए इसी तरह से हमें थोड़ी देर के लिए पका लिना है उसके बाद हम यहां पर बन चौथाई के लगवग मीटा सोड़ा इसमें डाल देंगे इससे हमारी खीर जो है बिलकुल भी फटेगी नहीं और बहुत ही जल्दी से जो है पक कर ये तैयार हो जाएगी और जटपट से बनका तैयार हो जाएगी इसको बराने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा और इसको हम चलाते रहेंगे तो ये देखिए मीटा सोड़ा डालने के बाद हमारी जो खीर है वो गाड़ी होने लग गई है बहुत ही जल्दी से गाड़ी हो जाएगी और डालने के बाद तुरंट ही ये गाड़ी होने लगेगी तो इसको हम चलाते रहेंगे और ये देखिए थोड़ी ही दीर में हमारी खीर जो है बहुत ही अच्छी तरह से पग गई है और गाड़ी भी हो गई है इसको हम ज़्यादा गाड़ा नहीं करेंगे क्योंकि रखी रखी बहुत ही ज़्यादा जिकीर गाड़ी हो जाएगी उसके बाद एक कटोरी मैंने यहाँ पर इसमें चीनी डाल दी है मीटा आप अपने स्वाद के अकोर्डिंग भी यहाँ पर डाल सकते हो चीनी को भी डालने के बाद जो है चीनी अपना पानी छोड़ देगी तो यहाँ पर इसको थोड़ी देर और इसको हम पका लिएगे जिससे चीनी मैंसे जो भी पानी निकलेगा वो पक कर अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाए और खीर जो है गाड़ी हो जाए तो जी देखे इस तरह से तैयार है अब इसको हम उतार विए हैं तो जी यह लीजिये फैंच यहाँ पर हमारी खीर जो है पक कत तैयार है और मैंने जो एक बटन मैं निकाल लिए है और बहुत ही बड़ी आसी चो स्वारिशी और उनका तैयार हुई है और अब हम इसमें जो है उपर से ड्राइफ रूट्स डाल देंगे तो यहां पर मैंने थोड़े से काजू थोड़े से बादम के कत्रन और यहां पर मैंने थोड़ी सी ही जो है किसमिस भी इसमें डाल दे है आप जो भी ड्राइ फूर्ट डालना चाते हो वो इसमें डाल सकते हो और इस तरह से बहुत ही बढ़िया और बहुत ही ज़्यादा स्वारिशती ये खीर बनकर तैयार होगी खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और कोई भी इसको पिचान भी नहीं पाएगा यी कीजे आप ने बचे हुए चाबल से बनाई है और मैं मानों के आने पर बहुती जल्दी से बनकर तैयार हो जाएगी इसको बनाना इतना आसान है कि हर कोई इसको बना वेगा और बहुत ही जल्दी से बनकर तयार भी हो जाती है और जब भी बनाने का मन हो तब आप इसको बना सकते हो इसके लिए चावल बिगोने की भी जरूरत नहीं है बचे हुए चावल से ही बनकर तयार हो जाती है तो फ्रेंस अगर आपको मेरी रेस्पी जरा से भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नहीं आई हो तो चैनल को प्रीज सब्सक्राइब जरूर कर लिए जिगा तुम होते हैं अच्छी से नई रेस्पी के साथ तब तक के लिए टेक किया थैंक्स फ़र